मैया जी की पूजा में कुछ चीजें विशेष हैं। कागज ले लो, कलम ले लो और लिख लो, मैं आपको बता देता हूँ। मालती ब्रह्म का पुष्पई तथा बिल्वदलई सुबई पूजये जगताम धात्रीम धूप दीपई विधानतः। ये चीजें क्या है? चंदन, अगर, तगर, कपूर, मंदार के फूल, अशोक के पत्ते, चंपा, कनेल, मालती, ब्राह्मी, सुगंधित फूल और सुंदर से बेल पत्र। बेल पत्रों की बड़ी महिमा है। बेल पत्र के ऊपर यदि लाल चंदन से आप क्लीम शब्द लिखकर माई को चढ़ा देते हैं तो इससे आपके खानदान की आयु बढ़ जाती है, और चंदन से आप क्लीम शब्द लिख करके आप माई को चढ़ा देते हैं तो आपके घर में धन की कभी कमी नहीं होती। दोनों चंदन ही है, एक लाल चंदन है और एक है ये पीला सफेद चंदन भी जिसे बोल देते हैं। तो दोनों ही मैया के ऊपर चढ़ाए दे-, चढ़ाए जाते हैं, एक संपत्ति के लिए और एक आयुष यानी उम्र बढ़ाने के लिए। पूजये जगताम धात्रीम धूप दीप विधानता। मैया दीपक से और धूप से बड़ी प्रसन्न होती है। अगरबत्तियां मन जलाइए। हमारे किसी भी ग्रंथ में अगरबत्ती जलाने का कोई मंत्र नहीं है। ये तो मस्जिद मस्जिदों में जलती हैं अगरबत्ती, और अपने यहाँ कुछ है ही नहीं। और ये लोग मस्जिदों में जा जा करके अगरबत्ती जलाना सीख गए हैं। अपने यहाँ धूप जलाई जाती है, दस तरह की धूप होती है और आठ तरह की गंध होती है। तो धूप का मंत्र भी है, लेकिन अगरबत्ती का कोई भी मंत्र नहीं है। अगरबत्ती में बांस जलता है और जब बांस जलता है उसमें परिवार का ह्रास होता है। यदि आप हमारी बात का विश्वास करते हैं तो आप पूजा पाठ में बिल्कुल भी अगरबत्ती मत जलाइए, उसमें धूप बत्ती जलाइए। यहाँ भी लिखा है पूजाम जगताम धात्रीम धूप दीप ही विधानता। यहाँ धूप की चर्चा की गई है, अगरबत्ती की चर्चा कोई नहीं है बिल्कुल भी, तो यह भी समझ लीजिए। फिर लिखा है फलई नाना विधिद्यशः प्रदातव्यम चतत्र वै नारकेलई मातुलिंगई दाड़मी कदली फलई। इसमें लिखा है नवरात्रा में केला का भोग लगाना और केले का खाना, इस दोनों को बहुत ज़्यादा शुभ माना गया है, बहुत ज़्यादा बढ़िया माना गया है। इस अवसर पर आप मैया जी को स्नान कराएं। नारियल, बिजोरा नींबू, दाड़िम, केला, नारंगी, कटेल तथा बेल फल आदि अनेक प्रकार के सुंदर फलों के साथ भक्ति पूर्वक अन्न का नैवेद्य। आप अन्न खा नहीं सकते, लेकिन मैया जी को खूब चकाचक मालपुए का भोग लगा सकते हो। माँ को भोग लगाइए, अन्न का भी लगाइए, फलियार का भी लगाइए, ऐसा लिखा है। अन्नदानम प्रकर्तव्यम भक्तपूर्वम नराधिपः। नवरात्रा के नौ दिनों में अन्नदान से माँ अति प्रसन्न होती है। ब्राह्मणों को, बेटियों को, कन्याओं को, ऐसी बेटियों को आप बुलाइए जिन्हें आप अन्न भी खिला सकें। तो दो वर्ष से लेकर के दस वर्ष की बेटी को नवरात्रा के व्रत में उसे भोजन कराने की, उसके पूजन करने की बहुत बड़ी महिमा का वर्णन किया गया।